Good evening students. Today we are going to start chapter 2 part 2 that is multiplication of numbers. Out of that four fundamental function जिसका और जो दो ठो फ़ंक्शन बचा हुआ था उसमें से एक ठो पढ़ेंगे multiplication of numbers. So basically multiplication तो आप लोग बचपन से जानते हो, लेकिन ये वाला ओरली मैं एक ठो प्रोसीड्योर बता रहा हूँ। जैसे कि मान लो क्वेश्चन दिया है five hundred into seven hundred, तो पहला स्टेप ये करना है कि जो नंबर्स है वो पहले नंबर दोनों को मल्टीप्लाई कर लो, seven into five is thirty five. Step two है कि जितना तो ज़ीरो है दोनों जगह का ज़ीरो ऐड करो, यानी पहले का दो फिर दूसरे का दो, two plus two is four. So last में क्या करना है, वो थर्टी फाइव के साथ यहाँ फोर हुआ यानी चार ठो ज़ीरो को जोड़ दो, you will get the answer that is thirty five, three lakh fifty thousand as the answer. वैसे ही एक और क्वेश्चन दिया रहेगा four five three two into one two four two. तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं पहला स्टेप में करना है फोर फाइव थ्री टू को टू के साथ पहले मल्टीप्लाई करो, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फाइव ज़ा टेन, ज़ीरो यहाँ वन कैरी हुआ, फोर टू ज़ा एट वन नाइन। सो पहला स्टेप ये हुआ। उस वैसे ही पहला स्टेप को छोड़ दो, क्रॉस कर दो, फिर नेक्स्ट फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, टू यहाँ वन कैरी हुआ, फोर फोर फाइव ज़ा twenty plus one twenty one, one यहाँ टू कैरी हुआ, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन प्लस टू एटीन। वैसे ही थर्ड स्टेप में यहाँ दो टो प्लेस छोड़ दो क्योंकि ये तीसरा है तो त-, तीसरा प्लेस से शुरू होगा। तो वैसे ही टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फाइव ज़ा टेन, ज़ीरो यहाँ वन कैरी हुआ, टू फोर ज़ा एट वन नाइन। वैसे ही ये वाला चौथा प्लेस है उसीलिए पहले तीन प्लेस छोड़ दो, चौथा प्लेस से शुरू करना है। सो टू वन ज़ा टू, टू थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, फाइव वन ज़ा फाइव, वैसे ही फोर वन ज़ा फोर। लास्ट में आप लोगों को सबको ऐड कर देना है फोर, और यहाँ कुछ नहीं है उसीलिए four, six plus eight is fourteen, four यहाँ वन कैरी हुआ, two plus one three, three plus four seven, वैसे ही nine plus one ten, ten plus eight eighteen, यहाँ वन कैरी हुआ, eight plus one nine, nine plus three is twelve, two यहाँ वन कैरी हुआ, nine plus one ten, ten plus one eleven, eleven plus five sixteen, six one carry हुआ, four plus one is five. So answer is five six two eight seven double four. एक एग्जाम्पल पे आ जाते हैं। आप लोगों का बुक में क्वेश्चन नंबर टेन का बीट ए क्वेश्चन दिया है, how many minutes are there in a day. So answer होगा number of hours in a day. एक दिन में चौबीस घंटा होता है, ट्वेंटी फोर आवर्स। सो एक घंटे में कितना मिनट्स होता है, सिक्सटीन, सिक्सटी मिनट्स हम लोग जानते हैं। सो ट्वेंटी फोर आवर्स में कितना होता है, ट्वेंटी फोर इंटू सिक्सटी, जो कि आंसर आएगा one four four zero minutes. So there are one four four zero minutes in a day. वैसे ही एक और क्वेश्चन डी बीट में देखना, एक designer costs rupees three eight five six, what is the cost of two thirty suits, यानी एक डिज़ाइनर का दाम है तीन हज़ार आठ सौ छप्पन रुपया। वैसे ही ती-, दो सौ तीस सूट का दाम कितना होगा, तो एक कॉस्ट, एक का कॉस्ट है थ्री एट फाइव सिक्स, वैसे ही cost of two thirty designer suit is three eight five six into two thirty, जो कि आप लोग मल्टीप्लाई कर सकते हैं वैसे ही प्रोसेस में, you will get the answer as eight lakh eighty six thousand eight hundred and eighty.
So coming to the next part that is division of numbers 172 divided by 2। तो क्या करेंगे आप लोग इसमें देख सकते हैं 172 जो है उसको डिविडेंड बोला जाता है, जिससे डिवाइड होगा उसको डिविज़र बोला जाता है और जो आंसर साइड में मिलेगा उसको क्वोशेंट बोला जाता है। इसको हमेशा याद रखना। अगर कोई भी वैल्यू डिवाइड अच्छे से नहीं हो तो कुछ अगर नीचे बच जाता है उसको रिमाइंडर बोला जाता है। वैसे ही एक प्रॉपर्टी है डिवीज़न बाय टेन, हंड्रेड या फिर थाउजेंड से अगर हम लोगों को नॉर्मली डिवाइड करना रहेगा तो हम लोग कैसे करेंगे। मान लो एक क्वेश्चन दिया है फोर्टी एट थाउजेंड को डिवाइड करना है टू हंड्रेड से, तो तीन ज़ीरो है यहाँ दो ज़ीरो है, पहले वो सबको छोड़ दो। पहला पार्ट है आप लोग फोर्टी एट को टू से डिवाइड करो, आंसर आएगा ट्वेंटी फोर। उसके बाद स्टेप टू ये करना कि तीन ज़ीरो है, ये मैं देखिए तीन ज़ीरो लिया हूँ, माइनस कर देना ये दो ज़ीरो तो बचेगा एक ज़ीरो, जो कि हो जाएगा ट्वेंटी फोर के साथ एक ज़ीरो मिला देना, आंसर आ जाएगा टू थर्टी। इसको आप लोग जुबानी भी सॉल्व कर सकते हो। वैसे ही एक एग्जांपल देख सकते हैं आप लोगों का इलेवन का बी नंबर क्वेश्चन में होगा, डिवाइड करो two two five two one six divided by one forty four. देखिए वन फोर्टी फोर को मैं डिवाइड किया क्योंकि पहला twenty two one forty four से छोटा है उसीलिए और एक फाइव लिए, तो two twenty five divided by one is one forty four divided by one is जो आंसर आएगा वन फोर्टी फोर माइनस किए एटी वन बचा, टू नीचे आया एट हंड्रेड ट्वेल्व। वैसे ही one forty four into five is equal to seven twenty, जो कि माइनस करने से नाइन्टी टू बचेगा, वैसे ही वन नीचे आएगा नाइन ट्वेंटी वन हो गया। वैसे ही वन फोर्टी फोर सिक्स ज़ा एट सिक्सटी फोर माइनस करने से बचेगा फिफ्टी सेवन, सिक्स नीचे आया, then one forty four into four is five seventy six, remainder आएगा ज़ीरो, यानी ये पूरा डिवाइड हो जाएगा। So answer is one five six four. वैसे ही एक और क्वेश्चन आप लोगों का दिया होगा, देखिएगा थर्टीन का बीट नंबर ई में डोनेशन के लिए कुछ क्वेश्चन दिया होगा कि सेवन एटी टू पर्सन एक साल में three thirty four lakh six thousand three hundred ninety two rupees donate करते हैं, तो एक जन एक साल में कितना डोनेट करता है, तो डिवाइड कर देना three lakh forty thousand six three nine two divided by seven eighty two. तो आप लोगों का डिवाइड करने से आंसर कुछ इस तरह से आएगा, सेवन एटी टू फोर ज़ा थ्री वन टू एट, डिवाइड करने से बचेगा रिमाइंडर, माइनस करने से टू सेवन एट और थ्री नीचे उतरेगा। So next is seven eighty two into three ज़ा टू थ्री फोर सिक्स, माइनस करने से बचेगा फोर थर्टी सेवन, नाइन उतरेगा। वैसे ही seven eighty two into five ज़ा थ्री नाइन वन ज़ीरो, रिमाइंडर बचेगा फोर सिक्सटी नाइन, टू उतरेगा। वैसे ही seven eighty two into six is equal to four six nine two, so remainder zero. Therefore एक इंसान फोर थ्री फाइव सिक्स देता है एक साल में डोनेशन के हिसाब से। So with this I think your chapter is completed. और जो बचा लास्ट पार्ट जो कि अप्रॉक्सीमेशन, आप लोग उसको करने का ज़रूरत नहीं है। अगर समझे हो फर्स्ट चैप्टर में तो आप लोग कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप लोग लीव कर सकते हो। So thank you students.